नमस्कार, आज हम लोग SURGERY के एक नए टॉपिक में बात करेंगे बिनाइन ट्यूमर्स ऑफ ओसोफेगस के बारे में। सबसे पहले हम लियोमायोमा के बारे में बात करेंगे, बिनाइन कैंसर के बारे में बात करेंगे। उसके बाद बिनाइन मैलिग्नेंसी के बाद हम चर्चा करेंगे प्रॉपर कार्सिनोमा ऑफ ओसोफेगस पर। तो चलिए सबसे पहले हम लियोमायोमा के बारे में बात करते हैं, जो कि बिनाइन कंडीशन है और इसका अपना एक इंपॉर्टेंस है। यह बिनाइन ट्यूमर कुछ मामलों में एसिम्टोमेटिक होती है और कुछ मामलों में सिम्टोमेटिक होती है। अगर इसकी साइज 2 सेंटीमीटर से कम है और एसिम्टोमेटिक है तो लियोमायोमा के मामलों में कुछ ज्यादा ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती है। अगर 2 सेंटीमीटर से ज्यादा बड़ी साइज का है, सिम्टोमेटिक है, फिर हमें इन्यूक्लिएशन ऑफ ट्यूमर की जरूरत पड़ती है, हमें SURGERY की जरूरत पड़ती है। Leiomyoma most common benign tumour of oesophagus है और यह स्मॉल बॉवल में भी इसके प्रेजेंस मिल सकती है, लेकिन यह कोलन जैसे हिस्सों में कॉमन नहीं होती। ये सारे पॉइंट्स हमें बस इतना पता होना चाहिए कि बिनाइन कंडीशन है, यूजुअली एसिम्टोमेटिक होती है, साइज बड़ी होने पर ही हमें SURGERY की जरूरत पड़ती है। इसकी वजह से डिस्फेजिया या हेमेटेमेसिस हो सकता है अगर साइज बड़ी है। टिपिकली यंग मेल्स को ये ज्यादा प्रभावित करती है और डिस्टल 1/3 ऑफ ओसोफेगस में इसकी प्रेजेंस ज्यादा तौर पर देखी गई है। यूजुअली ये सॉलिटरी होते हैं, बहुत कम मामलों में यह मल्टीपल्स होते हैं। इमेजिंग की फाइंडिंग होती है जिसमें हम अगर इमेजिंग की फाइंडिंग की बात करें तो स्मूथ शार्पली मार्जिनेटेड मास होता है, वेल डिफाइंड इंट्राम्यूलर म्यूरल मास जो कि ल्यूमेन को नैरो कर सकता है। तो इस तरीके की प्रेजेंस हमें मिलती है। इसके बाद अब हम सीधे तौर पर चर्चा करेंगे ओसोफेजियल कैंसर्स के बारे में। तो ओसोफेजियल कैंसर में दो तरीके के कैंसर हो सकते हैं, squamous cell carcinoma और adenocarcinoma. दो चीजें हो सकती हैं। यहाँ पर most commonly squamous cell carcinoma होता है। इंडिया में squamous cell carcinoma काफी ज्यादा देखा गया है, वेस्टर्न वर्ल्ड में adenocarcinoma ज्यादा होता है। तो इंसिडेंस adenocarcinoma का मोस्ट कॉमनली वेस्टर्न वर्ल्ड में देखा जाता है। इंडिया के लिए पूछा जाए तो squamous cell carcinoma. Oesophageal cancer में ध्यान रखना है कि अपर 2/3 पार्ट्स में squamous cell carcinoma होता है, जबकि लोअर 1/3 पार्ट में मोस्टली adenocarcinoma होता है। एडिनो, एडिनो मींस ग्लैंड से रिलेटेड टर्म आप इसे समझें तो आप समझ सकते हैं कि स्टमक, स्टमक के जो ग्लैंडुलर जो पार्ट्स हैं, इसलिए स्टमक या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट्स में adenocarcinoma होता है और इसी से अटैच्ड लोअर 1/3 पार्ट है तो यहां पर भी adenocarcinoma होता है। ऊपरी 2/3 पार्ट्स में squamous cell carcinoma होता है। squamous cell carcinoma पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। adenocarcinoma के कारणों को भी समझ लें, चूंकि adenocarcinoma लोअर 1/3 पार्ट्स में होता है तो इससे आप समझ सकते हैं कि बैरेट्स ओसोफेगस, गर्ड या फिर एक्लेसिया जैसे कंडीशंस इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, जबकि ऊपरी हिस्से में होने वाले squamous cell carcinoma के लिए जब हम देखने की कोशिश करते हैं अपर 2/3 पार्ट्स में, लोअर ओसोफेगस में adenocarcinoma होता है, अपर 2/3 पार्ट्स में इस हिस्से में जो squamous cell carcinoma होता है उसके लिए स्मोकिंग, अल्कोहल, आप समझ सकते हैं ना ऊपरी हिस्से में है तो यहाँ पर स्मोकिंग की वजह से, अल्कोहल की वजह से, नाइट्रोसामीन, ऐसी चीजें, एचपीवी का इन्फेक्शन, इसके अलावा corrosive structure, vitamin A, zinc, molybdenum की डिफिशियंसी, ये सारी चीजें squamous cell carcinoma के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो जाहिर सी बात है जैसे जैसे मैलिग्नेंसी की प्रेजेंस मिलती है तो क्लिनिकली पेशेंट डिस्फेजिया के साथ आते हैं। पहले लिक्विड सॉलिड्स के लिए, बाद में लिक्विड्स के लिए भी प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। कार्सिनोमा है तो वेट लॉस की प्रेजेंस मिलेगी ही। इसके अलावा एनोरेक्सिया होगा, hoarseness of voice, tracheo oesophageal fistula तक फॉर्म हो सकते हैं। तो एक बड़े लेवल पर हमें इसके बारे में समझना है। मोस्ट कॉमन कौन सा होगा इंडिया में? Squamous cell carcinoma. Adenocarcinoma कहां पर होगा? वेस्टर्न वर्ल्ड में। क्या लोकेशन होगी, एनाटॉमिकल लोकेशन क्या होंगे, उन सारी चीजों के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया है। तो मैंने आपको बताया है कि जो लोअर वन थर्ड पार्ट है वहां पर सबसे ज्यादा एडिनोकार्सिनोमा होता है, ऊपरी हिस्से में squamous cell carcinoma होता है। तो एडिनोकार्सिनोमा के लिए निचले लेवल पर क्या-क्या रिस्पॉन्सिबल कॉज हो सकते हैं? तो GERD, Barrett's oesophagus, scleroderma, achalasia, ऐसी प्रॉब्लम्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकती हैं। Squamous cell carcinoma ऊपरी हिस्से में होता है, upper two third part of oesophagus को इन्वॉल्व करता है, तो इसके लिए रिस्क फैक्टर या इशियोलॉजिकल फैक्टर्स हो सकते हैं स्मोकिंग, अल्कोहल, नाइट्रोसामीन, इसके अलावा टाइलोसिस। टाइलोसिस एक्चुअल में एक Esophageal cancer के अलावा जेनेटिक डिसऑर्डर के कारण होने वाली प्रॉब्लम है। टाइलोसिस जिसमें जेनेटिक डिसऑर्डर जिसके तहत हम हाइपरकेराटोसिस देखते हैं, पाम एंड सोल की थिकनिंग यहां मिलती है, माउथ में व्हाइट पैचेस, ओरल ल्यूकोप्लाकिया की प्रेजेंस होती है और टाइलोसिस के मामलों में high risk of oesophageal cancer देखे गए हैं। ऐसे पेशेंट्स में पिटिंग ऑफ नेल्स भी मिलता है। बाकी और भी बहुत सारे कारण हैं squamous cell carcinoma के लिए, जैसे HPV, Zenker's diverticulum, achalasia, corrosive strictures, vitamin A, zinc, molybdenum की डिफिशियंसी, ये बहुत सारे इसके लिए कारण माने जा सकते हैं। बुलीमिया, बुलीमिया के बारे में हम साइकेट्री में पढ़ते हैं, तो ये सारे कारण इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। अब तक हम लोगों ने बात किया एडिनो और squamous cell दोनों के बारे में, इशियोलॉजिकल फैक्टर्स की। अब इसके बाद हम चर्चा करेंगे क्लिनिकल फीचर्स पर। क्लिनिकल फीचर्स में ध्यान रखना है, मामला किसी भी तरीके का Esophageal cancer का हो, चाहे वो एडिनो का हो या squamous cell का, clinical features most commonly dysphagia होगा, पहले सॉलिड के लिए, बाद में लिक्विड्स के लिए। वेट लॉस तो होना ही है, हर एक कैंसर में वेट लॉस होता है। एनोरेक्सिया, फिर मैंने आपको बताया हॉर्सनेस ऑफ वॉइस, और यहाँ ट्रैकियो ओसोफिजियल फिस्टुला तक फॉर्म हो जाते हैं। इसके बाद अब हम स्टेजिंग की बात करेंगे। तो स्टेजिंग में हमें पता है कि जो हिस्टोपैथोलॉजिकल लेयर्स हैं उनमें कहां तक इन्वॉल्वमेंट हुआ है, इसकी बेसिस पर स्टेजिंग की जाती है। तो एडिनोकार्सिनोमा ऑफ ओसोफेगस में हम स्टेजिंग देखें तो सबसे भीतर की ओर म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, मस्कुलरिस लेयर, फिर यहां पर बाहर की ओर एडवेंटिशिया की लेयर। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे T1A के बारे में। T1A जिसमें म्यूकोसा और मस्कुलरिस म्यूकोसा, म्यूकोसा की अपनी लेयर तक ही इन्वॉल्वमेंट होगा, सब म्यूकोसा इन्वॉल्व नहीं होते। T1A में म्यूकोसा केवल इन्वॉल्व होगी, जिसमें म्यूकोसा के भीतर के लेयर्स इन्वॉल्व होंगे, जैसे लेमाइना प्रोप्रिया और मस्कुलरिस म्यूकोसा यहां पर इन्वॉल्व होती है। हम पहले चर्चा कर चुके हैं कि इसके भीतर लेमाइना प्रोप्रिया होता है और इसकी अपनी कुछ मस्कुलर लेयरिंग होती है जिसको हम मस्कुलरिस म्यूकोसा कहते हैं। म्यूकोसा के भीतर अपनी कुछ मस्कुलर लेयर होती है जिसको मस्कुलरिस म्यूकोसा कहते हैं, वहां तक इन्वॉल्वमेंट होगा सब। ये देखिए मस्कुलरिस म्यूकोसा की ये लेयरिंग है, इसके नीचे जो सब म्यूकोसा है वो इन्वॉल्व नहीं होगा। T1B में सब म्यूकोसा तक यह एक्सटेंड कर जाता है। T1B में यह सब म्यूकोसा तक इन्वॉल्व कर जाता है और T2 में, T2 में यह मस्कुलरिस प्रॉप्रिया तक पहुंच जाता है। ये देखिए मस्कुलरिस प्रॉप्रिया तक पहुंच जाता है। तो मैंने आपको बताया है ना कि T1B में सब म्यूकोसा, T2 में मस्कुलरिस प्रॉप्रिया और T3 में, T3 में यह एडवेंटिशिया को इन्वॉल्व कर लेता है। तो T3 में एडवेंटिशिया तक ये पहुंच जाता है। देखिए एक्सटेंड करते हुए किस तरीके से ये आगे बढ़ता जा रहा है। तो चलिए TNM स्टेजिंग को एक बार देख लेते हैं। TIS means high grade का डिस्प्लेजिया है, जिसमें T1 जिसमें लेमाइना प्रोप्रिया और मस्कुलरिस म्यूकोसा तक इसका इन्वॉल्वमेंट होता है। तो T1 के दो पार्ट्स हैं, अगर सिर्फ और सिर्फ लेमाइना प्रोप्रिया और म्यूकोसा तक इन्वॉल्वमेंट है, मस्कुलरिस म्यूकोसा लेमाइना प्रोप्रिया तक, तो T1A। अगर सब म्यूकोसा भी इन्वॉल्व हो गई है तो यह T1B। इमेज को याद रखना है। T2 में यह मस्कुलरिस प्रॉप्रिया तक पहुंच जाती है, T3 में सबसे बाहरी कवरिंग तक यह पहुंच जाती है, यह कवर कर लेती है अप, अप टू एडवेंटिशिया। और इसके बाद T4 की स्टेज आती है, जिसमें T4 में यह एडजेसेंट स्ट्रक्चर को यह कवर करने लगती है, जिसमें T4 में आसपास के स्ट्रक्चर को यह कवर करने लगती है, जिसमें T4A में ऑपरेबल होते हैं, ये एडजेसेंट स्ट्रक्चर को हम ऑपरेट करके हटा सकते हैं, जैसे प्लूरा, पेरिकार्डियम या फिर डायफ्राम जैसे पार्ट्स को यह इन्वॉल्व कर चुकी होती है एडजेसेंट पार्ट्स में। T4B में ऐसे एडजेसेंट पार्ट्स को यह इन्वॉल्व करती है जिसे रिसेक्ट नहीं किया जा सकता, नॉन ऑपरेबल पार्ट्स को यह इन्वॉल्व करने लगती है, जैसे एआर्टा, वर्टिब्रल बॉडी, ट्रैकिया, ऐसे लोगों को यह इन्वॉल्व करने लगती है। तो इस तरीके से T4B नॉन ऑपरेबल होता है। मैंने आपको दिखाया था यहाँ पर लिम्फ नोड्स, आपको याद होगा, तो यहाँ पर लिम्फ नोड्स का कितना इन्वॉल्वमेंट है उसको भी देख लें। एन जीरो लिखा हुआ है तो कोई रीजनल लिम्फ नोड में मेटास्टेसिस नहीं हुई है, जबकि जैसे जैसे मेटास्टेसिस लिम्फ नोड तक होते जाती है वैसे वैसे यहाँ पर N one, N two, N three हम बताते हैं कितने लिम्फ नोड्स को इसने इन्वॉल्व किया है उसको देखना होता है। तो कितना लिम्फ नोड यहाँ इन्वॉल्व हुआ है उसकी बेसिस पर अगर कोई इन्वॉल्व नहीं हुआ तो एन जीरो, एन वन हम कहेंगे जब एक से दो लिम्फ नोड इन्वॉल्व होते हैं, एन टू तब जब यह थ्री से लेकर सिक्स तक लिम्फ नोड्स को इन्वॉल्व कर लेता है, और इसमें एन थ्री तब कहा जाता है जब more than seven lymph nodes का इन्वॉल्वमेंट हो जाता है। तो एन वन में एक से दो लिम्फ नोड, एन टू में थ्री से सिक्स लिम्फ नोड, एन थ्री में more than seven lymph nodes का इन्वॉल्वमेंट होता है। एम मेटास्टेसिस की बात करें तो एम जीरो कोई डिस्टेंट मेटास्टेसिस नहीं है, एम वन जब डिस्टेंट मेटास्टेसिस हो, और डिस्टेंट मेटास्टेसिस में लीवर मोस्ट कॉमनली अफेक्ट होता है, लंग्स उसके बाद। तो ओसोफेजियल कार्सिनोमा में मेटास्टेसिस में मोस्ट कॉमनली जिस ऑर्गन को यह पहले अफेक्ट करता है वो लीवर होता है, लीवर के बाद ओसोफेगस होता है। इन्वेस्टिगेशन क्या हो सकता है? इन्वेस्टिगेशन के लिए हमें अपर जीआई की एंडोस्कोपी करनी होगी और इसी के साथ बायोप्सी का सैंपल लेना होगा। यहाँ एक सवाल यह भी पूछा जाता है कि investigation of choice for T staging और लोकल स्टेजिंग, तो लोकल स्टेजिंग या टी स्टेजिंग के लिए इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस क्या हो सकता है? इसके लिए एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड ई यू एस इसके लिए बेहतर मेथड है, क्योंकि यह अल्ट्रासोनोग्राफी की मदद से बेहतर तरीके से mucosa, सब म्यूकोसा, मसल लेयर और सिरोसा के बारे में जानकारी दे पाता है। तो इस चीज को हम Esophageal cancer में टी स्टेजिंग के लिए या लोकल स्टेजिंग के लिए कैसे एंडोस्कोपिक अल्ट्रासोनोग्राफी मदद करती है उसको यहाँ पर हम देख सकते हैं। आसपास के एडजेसेंट स्ट्रक्चर जैसे एओर्टा, लिम्फ नोड्स, वो सारी चीजें आसपास में होती हैं। और जैसा कि हम पहले देख चुके हैं टी और एन के स्टेजिंग के लिए, यहाँ पर एपिथेलियम, एपिथेलियम में भी मैंने आपको बताया था बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन के नीचे लेमिना प्रोप्रिया, लेमिना प्रोप्रिया के नीचे मस्कुलरिस म्यूकोसा, यहां तक की लेयरिंग म्यूकोसा की होती है। ये टी वन होता है। अब देखिए इंट्राम्यूकोसल जिसे कहते हैं। उसके बाद टी टू में मैंने आपको बताया था यहां मस्कुलरिस प्रॉप्रिया तक पहुंच जाएगा। टी वन में दो है, एक है सिर्फ म्यूकोसा तक, दूसरा है T two, T one A है, टी वन बी है। टी वन ए में सिर्फ म्यूकोसा तक, सब म्यूकोसा तक टी वन बी में, टी टू में आप देखिए सब म्यूकोसा के नीचे आ गया, सब म्यूकोसा के नीचे मीन्स बाहर की ओर बढ़ेंगे तो मस्कुलरिस प्रॉप्रिया और बाहर जाएंगे और आगे तक एक्सटेंड करेगा। तो यह आप देख सकते हैं यह एडवेंटिशिया के लेयर को टच कर रहा है। टी फोर में आसपास के स्ट्रक्चर को देखिए, यहाँ पर इसने कवर करना शुरू कर दिया, एआर्टा को इसने इन्वॉल्व करना शुरू कर दिया। ऐसे लिम्फ नोड्स की कितनी संख्या है, इन सारी चीजों को हमने देखा है। इसको बेहतर तरीके से लोकल स्टेजिंग के लिए ओसोफिजियल अल्ट्रासोनोग्राफी मदद करती है। कैसे करती है, कैसे इसमें हमें पता चलेगा सब म्यूकोसा इन्वॉल्व हुआ है, कैसे पता चलेगा यहाँ मस्कुलरिस लेयर यहाँ इन्वॉल्व हुई है, कैसे पता चलेगा एडवेंटिशिया यहाँ इन्वॉल्व हुई है, उन सारी चीज़ों को यहाँ पर देखिए इस तरीके से सर्कुलर फॉर्म में हमें जानकारी मिलती जाती है, इन्वॉल्वमेंट पता चलता जाता है। इसके लिए लोकल इन्वॉल्वमेंट के लिए हम एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं, जिसमें हमें डेप्थ ऑफ लेयर जो इन्वॉल्व हो रही हैं उनकी जानकारी मिल जाती है। कैसे, आपको मैंने बताया अल्ट्रासाउंड पर हम डिफरेंट लेयर्स को देख सकते हैं। इसमें कुछ लेयर्स हाइपर इकोइक होते हैं और कुछ लेयर हाइपो इकोइक होते हैं, इसके कारण कंट्रास्ट हमें मिलता जाता है। तो आप देखें वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरीके से वन थ्री फाइव ये हाइपर इकोइक लेयर हैं, जबकि टू एंड फोर यह हाइपो इकोइक लेयर्स हैं। इसमें आप देख सकते हैं जो लेयर्स यहाँ हाइपो इकोइक होंगे वो एक्चुअल में मस्कुलर लेयर होते हैं। तो मस्कुलर लेयर कहाँ कहाँ मिलती है, आपको पता है हाइपोइकोइक जो मिल रहा है वो एक्चुअल में मस्कुलरिस म्यूकोसा के कारण मिल रहा है और दूसरा मस्कुलरिस प्रॉप्रिया के कारण मिल रहा है। तो मस्कुलरिस म्यूकोसा और मस्कुलरिस प्रॉप्रिया के कारण हमें हाइपोइकोइक जोन मिल रहा है। तो आप समझ सकते हैं म्यूकोसा में जो मस्कुलरिस म्यूकोसा लेयर है वो हाइपोइकोइक होगी, उसका सब म्यूकोसा हाइपरइकोइक होगा, हाइपरइकोइक सब म्यूकोसा है लेकिन मस्कुलरिस प्रॉप्रिया हाइपोइकोइक होगा, एडवेंटिशिया हाइपरइकोइक होगा। यहाँ पर लेमिना प्रोप्रिया जो म्यूकोसा की लेयर होगी यह भी हाइपर इकोइक होगी। तो इसके कारण हमें डिमार्केशन पता चलता जाता है कहाँ तक एक्सटेंड कर रहा है। हाइपोइकोइक मसल्स की लेयर है, ये बात पता होना चाहिए। इमेज में ध्यान रखिए, मस्कुलरिस म्यूकोसा की लेयर हाइपोइकोइक होगी और ये जो मसल्स की लेयर है ये भी हाइपोइकोइक होंगे। तो इसके कारण दो हाइपोइकोइक, इसके ऊपर हाइपरइकोइक, सब म्यूकोसा हाइपरइकोइक, एडवेंटिशिया की लेयर हाइपरइकोइक। तो इस तरीके से कंट्रास्ट यहां पर डेवलप होता जाएगा जिस पता कर पाना आसान हो जाता है। तो यहाँ वन थ्री फाइव ये मैंने आपको बताया, मैंने यह भी बताया lamina propria, muscularis mucosa, sub mucosa, फिर मस्कुलरिस प्रॉप्रिया और उसके बाहर एडवेंटिशिया की लेयर। इसमें कौन से लेयर क्या है इस पर हमने चर्चा किया। बस इसको दिमाग में बनाए रखना है क्योंकि इसमें कौन से लेयर हाइपर हाइपोइकोइक हो गए, इन सारी चीजों के बारे में जानकारी मिल जाती है। अब सवाल यह है कि ये तो लोकल स्टेजिंग की बात हुई, डिस्टेंट मेटास्टेसिस के बारे में पता करना हो तो कैसे पता करेंगे? इसके लिए CECT chest and abdomen करना पड़ता है, क्योंकि एब्डोमिनल ऑर्गन के रूप में हम लीवर में या उसके आसपास कहीं मेटास्टेसिस है उसको पता कर सकते हैं। और चेस्ट की CECT इसलिए ज़रूरी होती क्योंकि यह मेटास्टेसिस करके लंग्स तक चला जाता है। तो मोस्ट कॉमनली यह लीवर को इन्वॉल्व करता है और सेकेंड लेवल पर यह, सॉरी, मोस्ट कॉमन लीवर को और सेकेंड लेवल पर यह लंग को इन्वॉल्व करता है। तो इसीलिए हमें इन दोनों ही पार्ट्स के CECT investigation कराने पड़ते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने डिफरेंट लेवल पर समझा या जानने की कोशिश किया कि लोकल लेवल पर स्टेजिंग कैसे करेंगे, इसमें पेट स्कैनिंग कैसे डिस्टेंट मेटास्टेसिस में मदद कर सकती है, नहीं कर सकती, उन सारी चीज़ों को देखा है। डिस्टेंट मेटास्टेसिस के लिए एक्चुअल में बेस्ट ऑप्शंस के रूप में CECT chest और एब्डोमेन होता है। यहाँ पर पेट स्कैनिंग को इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस के रूप में नहीं लिया जा सकता है क्योंकि मोस्ट कॉमनली यह लीवर और लंग को ही अफेक्ट करता है। ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट में अगर TIS है जिसमें हाई ग्रेड डिस्प्लेसिया है तो सिंपली हम एंडोस्कोपिक म्यूकोसल रिसेक्शन करते हैं, जबकि T1 स्टेजिंग में हमें SURGERY करनी पड़ती है। T2 T3 में हम नियो एडजुवेंट कीमोथेरेपी पहले देते हैं, रेडियोथेरेपी देते हैं, उसके बाद हम SURGERY करते हैं, जबकि T4 स्टेज में हम नियो एडजुवेंट कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी देने के बाद भी हो सकता है कि SURGERY पॉसिबल हो, यह भी हो सकता है कि SURGERY नहीं भी पॉसिबल हो सकती है। SURGERY के लेवल पर क्या-क्या तरीके अपनाए जाएंगे, कहाँ किया जा सकता है, उसके लिए मैंने आपको बताया कि TIS है यानी ट्यूमर इन सिटू अगर मामले हैं, लोकल लेवल पर है तो एंडोस्कोपिक म्यूकोसल रिसेक्शन कर सकते हैं। T1 स्टेजिंग है तो SURGERY करते हैं, लेकिन T3 T4 है तो पहले हम कीमोथेरेपी रेडियोथेरेपी देते हैं, उसके बाद SURGERY करते हैं। T4 स्टेज है तो पहले कीमोथेरेपी रेडियोथेरेपी, उसके बाद भी SURGERY हो सकती है या नहीं, यह देखना पड़ेगा कि किस हद तक यह एडजेसेंट पार्ट को इन्वॉल्व किए हुए हैं। तो जैसा कि अभी मैंने इमेज में दिखाया था, यहाँ ओसोफेजेक्टोमी, ओसोफेगस को के उस पार्ट को जहां पर ट्यूमर का डेवलपमेंट हुआ है, कैंसर है, उसे कट करना होगा, उसे हटाना होता है। इसके लिए कई अप्रोच हैं। ट्रांसहिएटल ओसोफेज, ओसोफेजेक्टोमी है, ट्रांसथोरेसिक ओसोफेजेक्टोमी है, एन ब्लॉक ओसोफेजेक्टोमी है। तो सबसे पहले हम ट्रांसहिएटल ओसोफेजेक्टोमी की बात करेंगे। ट्रांसहिएटल ओसोफेजेक्टोमी में आप देखिए जहां तक ट्यूमर का पार्ट है, जहां तक कैंसर डेवलप्ड है, उस पार्ट को कट किया गया है और यहां पर स्टमक को ऊपर की ओर ले जाकर के स्टमक को ट्रांसलोकेट किया गया है। ड्यूडेनम का यह हिस्सा आप देख रहे हैं ऊपर की ओर चला गया है, आप देख सकते हैं। तो जो डिजीज पार्ट ऑफ ओसोफेगस है उसको हम रिमूव करते हैं स्टमक को बाकी बचे हुए पार्ट से जोड़ देते हैं। इस तरीके के ट्रांस हिएटल ओसोफेजेक्टोमी के लिए हमें दो इंसिजन देना पड़ता है। इस चीज को मैं इस इमेज में आपको जस्टिफाई करना चाहता हूं। एक इंसिजन हम नेक के रीजन में देते हैं। आप यहां पर देखिए, एक इंसिजन हमने नेक के रीजन में दिया है लेफ्ट साइड में। यहां पर इंसिजन दे करके पहला जिसमें हम देखने की कोशिश करते हैं कहां से कहां तक हमें कट करना है अपर साइड में, और दूसरा हम एब्डोमिनल लेवल पर एक इंसिजन देते हैं। तो पहला इंसिजन नेक के रीजन में, दूसरा इंसिजन एब्डोमेन के लेवल पर, और दो इंसिजन की मदद से इसको किया जाता है। इसे हम ऑरिंगर अप्रोच भी कहते हैं। तो यहां पर आप इस इमेज में देख सकते हैं दो इंसिजन लगाया गया है, एक ऊपर नेक के रीजन में लेफ्ट साइड में और दूसरा एब्डोमिनल। इसे हम ऑरिंगर अप्रोच कहते हैं। इसमें ओसोफेजियल मोबिलाइजेशन किया गया है, आप देख सकते हैं जो कट पार्ट है उसको हटाया गया है और उसके बाद स्टमक को ऊपर की ओर ले जाते हैं, जोड़ देते हैं। तो हिएटस से होते हुए ट्रांस हिएटस हिएटल ओसोफेजेक्टोमी है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है। इस तरीके से मैंने आपको बताया, इसे ऑरिंगर अप्रोच भी कहते हैं। T H E trans hiatal oesophagectomy, Orringer approach, ये बात हमें याद रखनी है। दो इंसिजन दिए जाते हैं, इसको मैंने इस इमेज के माध्यम से समझाया, एक एब्डोमेन में, दूसरा नेक में, और जो डिजीज पार्ट, पार्ट है उसको हमने हटाया है। ध्यान रखना है कि ओसोफेजियो गैस्ट्रिक एनास्टोमोसिस नेक के रीजन में, नेक के अप्रोच से हम यहाँ पर करने की कोशिश करते हैं। इसके बाद हम आइवर लेविस SURGERY की बात करेंगे। हम आइवर लेविस SURGERY में ट्रांसथोरेसिक ओसोफेजेक्टोमी की बात करेंगे। यहाँ ट्रांसथोरेसिक अप्रोच को देखा जा सकता है। सबसे आ, इस साइड में जो हम स्टार्टिंग में पहला इमेज देख रहे हैं ट्रांसथोरेसिक ओसोफेजेक्टोमी में, इसमें दो इंसिजन दिया जा रहा है। आप देखें ट्रांसथोरेसिक ओसोफेजेक्टोमी में दो इंसिजन दिया गया है, एक थोरैक्स के लेवल पर और दूसरा एब्डोमेन के लेवल पर। यहाँ राइट थोरैकोटॉमी की गई है और यहाँ पर ओसोफेगस और गैस्ट्रिक एनास्टोमोसिस थोरैक्स के लेवल पर परफॉर्म की जाती है। तो यहाँ पर गैस्ट्रिक ओसो और ओसोफेजियल जो एनास्टोमोसिस है वो थोरैक्स के लेवल पर परफॉर्म की जाती है। इसका दूसरा नाम आइवर लेविस अप्रोच भी है, आइवर लेविस SURGERY भी है, जिसमें हम ट्रांसथोरेसिक एसोफेजेक्टोमी करते हैं। SURGERY में उस पार्ट को हटाने का प्रयास करते हैं। अप्रोच थोरैक्स और एब्डोमेन का है। 1946 में इसके बारे में बताया गया। नाइनटीन, 1976 में इसी को थोड़ा और मॉडिफाई किया गया, जिसे हम एन ब्लॉक ओसोफेजेक्टोमी कहते हैं।
जिसमें आइवर लेविस SURGERY को और मॉडिफाई कर दिया गया और मैक्योन SURGERY में आप देखेंगे तीन इंसिजन की दिए जाते हैं, यानी पहले के दोनों ही प्रोसेस को मिला दिया गया। इसमें एब्डोमिनल, थोरेसिक और नेक रीजन, लेफ्ट साइड के नेक रीजन में तीन ओवरऑल टोटल इंसिजन दिए जाते हैं। तो इसे हम एन ब्लॉक ओसोफेजेक्टोमी कहते हैं। इसमें थोरैक्स में भी है, नेक में भी है और नीचे आप देख रहे हैं एब्डोमेन के लेवल पर भी है। इसे मैक्योन या तीसरा ओसोफेजेक्टोमी का अप्रोच है। आप देखें राइट साइड में थोरैकोटोमी किया गया, एब्डोमेन में दूसरा इंसिजन था, पहला इंसिजन यहाँ पर राइट साइड में थोरैकोटोमी, दूसरा एब्डोमिनल इंसिजन और तीसरा लेफ्ट साइड के नेक के रीजन में इंसिजन दिया गया है। तो चलिए वन बाय वन पुरानी टेक्निक जिसमें थोरेसिक, थोरैक्स के लेवल पर जो इंसिजन देते हैं उसकी पुरानी टेक्निक आइवर लेविस, जिसमें पहला इंसिजन एब्डोमेन में देते हैं, दूसरा यहाँ राइट साइड की थोरैकोटोमी के द्वारा यहाँ करते हैं। इसके बाद हम गैस्ट्रिक और ओसोफेजियल एनास्टोमोसिस थोरैक्स के लेवल पर ही परफॉर्म करते हैं, जबकि इसके पहले ट्रांसहिएटल ओसोफेजेक्टोमी में ओसोफेजियल गैस्ट्रिक एनास्टोमोसिस नेक के रीजन में था, यहाँ थोरैक्स के रीजन में। आप समझ पा रहे हैं ना, ट्रांसहिएटल में कहां पर था, नेक के रीजन में। यहाँ ट्रांसथोरेसिक ओसोफेजेक्टोमी में कहां पर है, थोरैक्स के लेवल पर। और इसी में आगे मॉडिफिकेशन हम करेंगे। मॉडिफिकेशन जब करते हैं तो एन ब्लॉक ओसोफेजेक्टोमी होती है, जिसमें तीन इंसिजन देते हैं, तीनों इंसिजन दिया जाता है, जो कि मोस्ट कॉमन SURGERY है। इसमें पहला incision right thoracotomy, second incision abdomen में और third incision left side of the neck में दी जाती है। यह टेक्निक आर जीरो रिसेक्शन के लिए की जाती है। ध्यान यह भी रखना है कि ओसोफेजियो गैस्ट्रिक एनास्टोमोसिस यहाँ नेक के रीजन में की जाएगी, इसलिए नेक में एक एक्स्ट्रा इंसिजन दिया गया है। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी देख लें। आर जीरो का मतलब यह है कि नॉन डिमॉन्स्ट्रेबल रेजिड्यू, जबकि आर वन में माइक्रोस्कोपिक, माइक्रोस्कोपिकली विजिबल रेजिड्यू मिल जाते हैं। आर टू का मतलब मैक्रोस्कोपिकली विजिबल रेजिड्यू बच जाते हैं। तो चूंकि हम चाहते हैं बेस्ट SURGERY, इसलिए आर जीरो रिसेक्शन होना चाहिए जिसमें कुछ भी ना बचे। अगर आर वन है तो SURGERY के बाद कुछ ऐसा पार्ट बचा है जिसको माइक्रोस्कोपिकली हम देख सकते हैं। आर टू में कई बार ऐसा होता है कि माइक्रोस्कोपिकली विजिबल पार्ट हमें दिख रहे हैं ट्यूमर का, लेकिन हम उसे रिसेक्ट नहीं कर पाते हैं क्योंकि वह किसी ऐसे ऑर्गन से अटैच्ड है जिसको हम छेड़ नहीं सकते हैं, जैसे एब्डोमिनल एओर्टा से कोई चीज जुड़ जाए तो ऐसे मामलों में दिक्कत होती तो हम कई बार जानबूझ करके भी मैक्रोस्कोपिकली ट्यूमर को छोड़ देते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कितना पार्ट आपने छोड़ रखा है। अगर कुछ भी नहीं छोड़ रखा, ना मैक्रोस्कोपिकली ना माइक्रोस्कोपिकली, तो आर जीरो रिसेक्शन। और बेस्ट टेक्निक के लिए हम इसीलिए यहाँ पर एन ब्लॉक ओसोफेजेक्टोमी करा रहे हैं। आर वन एक एक्स्ट्रा पॉइंट है कि अगर माइक्रोस्कोपिकली रेजिडुअल पार्ट कुछ बच रहा है, आर टू का मतलब मैक्रोस्कोपिकली कुछ पार्ट बच रहा है। तो R zero resection, R one resection, R two resection अगर कहीं दिया हो तो आप समझ लें। और आर जीरो रिसेक्शन की कोशिश में E B E N block oesophagectomy की जाए की गई है। इसमें ओसोफेजियल गैस्ट्रिक एनास्टोमोसिस नेक के रीजन में की जाती है। Most common complication after oesophagectomy, यह क्वेश्चन पूछा जाता है। Most common complication after oesophagectomy pulmonary या रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। कई बार यह भी पूछा जाता है most common cause of death, तो चूंकि SURGERY बड़ी मुश्किल भरी होती है तो यहां पर most common cause of death pulmonary या रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। मोस्ट डेंजरस कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं ओसोफेजेक्टोमी के? मोस्ट डेंजरस कॉम्प्लिकेशंस एनास्टोमोटिक जो पार्ट हैं, एनास्टोमोसिस जिनके बीच में की गई है, वो पार्ट लीक कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें पता होना चाहिए कि जिन पार्ट्स को हमने जोड़ा है वहां लीकेज हो सकते हैं। मैंने आपको बताया ना कि जो पार्ट गड़बड़ है उसे कट करके हटा दिया गया है, गैस्ट्रिक पार्ट को ऊपर तक ले गए हैं, एनास्टोमोसिस की गई है, लेकिन एनास्टोमोसिस लीक कर सकती है। यह लीकेज लिस्ट कॉमन होती है थोरेसिक एनास्टोमोसिस में, लेकिन अगर यह हो जाए, मैंने आपको बताया ना कि कई ऐसे मामले हैं जैसे ट्रांसथोरेसिक ओसोफेजेक्टोमी में हम एनास्टोमोसिस थोरैक्स के लेवल पर करते हैं, उसके फायदे हैं, लीकेज बहुत कम होता है, लेकिन अगर एक बार हो गया, अगर हो गया तो बहुत ही हाई मोर्टेलिटी होती है। याद रखना है कि लिस्ट ली, लीक कहां पर होगा, थोरेसिक एनास्टोमोसिस में, लेकिन अगर एक बार हो गया तो यह हाई मोर्टेलिटी के साथ होती है, क्योंकि लीकेज को अगर सर्वाइकल या नेक के लेवल पर एनास्टोमोसिस की जाए तो उसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। यही वजह है कि एन ब्लॉक एसोफेजेक्टोमी में एनास्टोमोसिस नेक के लेवल पर की गई है। इसके बाद एक सवाल यह भी पूछा जाता है कि बेस्ट ओसोफेजियल रिप्लेसमेंट पार्ट, अगर मान लीजिए यहां पर हमें गैप ज्यादा है और ओसोफेगस को रिप्लेस पूरा का पूरा करना पड़ रहा है, तो हम किस पार्ट को रिप्लेस कर सकते हैं ओसोफेगस के लिए, तो स्टमक बेस्ट पार्ट होता है। इसके बाद कोलन, कोलन के बाद जेजुनम, तो कोलन में भी डिसेंडिंग कोलन बेस्ट माना जाता है। डिसेंडिंग कोलन बेस्ट क्यों माना जाता है इसको समझ लें, क्योंकि दोनों का पेरिस्टाल्टिक पैटर्न एक जैसा होता है, इसलिए डिसेंडिंग कोलन को बेस्ट ओसोफेजियल रिप्लेसमेंट पार्ट के रूप में जाना जाता है। अब सवाल यह भी है कि रूट ऑफ कंडक्ट क्या होगा? रूट ऑफ कंडक्ट के बारे में जानने से पहले थोड़ा सा देख लेते हैं। कोलन का देखिए ये सेगमेंट यहाँ पर लगाया गया है, आप देख सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि ओसोफेगस को रिप्लेस करना है तो जो ओसोफेगो कोल, कोलिक एनास्टोमोसिस ऊपर करना पड़ रहा है और यहाँ पर आ, हम देख सकते हैं ओसोफेगो कोलिक एनास्टोमोसिस, और नीचे के साइड में कई बार राइट कोलन जब लगाते हैं तो यहाँ पर इलियोगैस्ट्रिक एनास्टोमोसिस लगाना पड़ता है। यहाँ पर वैस्कुलर पेडिकल आप देख सकते हैं, ब्लड की सप्लाई भी बेहद ज़रूरी है ताकि लगातार इसकी वायबिलिटी मेंटेन रह सके। तो ऐसे पार्ट्स को कैसे हम वहां तक ले जाएंगे, सबक्यूटेनियसली, सब स्टर्नली या फिर पोस्टीरियर मीडियास्टिनम के द्वारा ले जाते हैं। तो रूट ऑफ कंडक्ट यहाँ सबक्यूटेनियस, सब स्टर्नल या फिर पोस्टीरियर मीडियास्टिनल के पार्ट से भी हो सकता है। बेस्ट और शॉर्टेस्ट पार्ट पोस्टीरियर मीडियास्टिनम होता है। कई बार क्वेश्चन इस बात पर भी पूछा जाता है कि यहाँ पर कीमोथेरेपी के लिए कौन से मेडिसिन इस्तेमाल की जाती हैं, तो सिस्प्लेटिन और फाइव फ्लोरोयूरासिल का इस्तेमाल किया जाता है। रेडियोथेरेपी के लिए क्या करते हैं, तो यहाँ पर रेडियोथेरेपी के लिए जिसे हम सिकाई भी कहते हैं, इसमें टोटल 4500 सेंटीग्रेड टोटल डोज हम देते हैं। टोटल डोज 4500 सेंटी सेंटीग्रे होती है, ग्रे, ग्रेड नहीं है, ग्रे है, ये यूनिट होती है रेडियोथेरेपी की। तो इसमें हम 4500 सेंटीग्रे देते हैं, जिसके लिए हम 200 सेंटीग्रे डेली डोज देते हैं 5 डेज इन अ वीक। तो डेली हम 5 डेज तक इन अ वीक देते हैं 200 के हिसाब से। पैलिएटिव थेरेपी के रूप में कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी हो सकता है। इसमें एंडोस्कोपिक म्यूकोसल रिसेक्शन हो सकता है या फिर यहाँ सेल्फ एक्सपेंडेबल मेटलिक स्टेंट भी लगाए जा सकते हैं। तो इस तरीके से SURGERY के मामलों में जब पैलिएशन के मामले आते हैं, जब हमें बहुत कुछ नहीं करने का ऑप्शन होता है, तो हम कीमो रेडियोथेरेपी या फिर एंडोस्कोपिक म्यूकोसल रिसेक्शन या फिर सेल्फ एक्सपेंडेबल मेटलिक स्टेंट लगा सकते हैं। इस तरीके के ऑप्शंस भी हमारे पास होते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने ओसोफेगस को अलग-अलग लेवल पर डिस्कस किया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टमक से स्टार्ट करेंगे।